समुद्र के किनारे पेशाब करने गया एक शक्स किनारे पर मौझूद था मगरमच। फिर देखिए क्या हुआ। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। बात ये है कि एक शक्स पेशाब करने के लिए समुद्र के किनारे गया था और वहाँ पर वो एकड़म बेबाक होकर खड़ा था उसे ये अंदाजा भी नहीं था कि उसके सामने कितनी बड़ी मुसीबत खड़ी है उसके हाथ में एक बोतल थी तभी एक मगरमच जो की आहिस्त समुद्र से उसकी तरफ बढ़ रहा था इस शक्स को बिलकुल भी अंदाजा नहीं था कि इसके साथ क्या होने वाला है तभी इसे डॉल्फिन की आवाज सुनाई देती है और कुछ अपने तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देता है जिसके बाद ये सब समुद्र के किनारे को छोड़ कर तेजी से वहां से भागने लगता है मतलब इस शक्स को खुले में पेशाब करना महंगा पढ़ने वाला था इसका मतलब ये होता है कि खुले में पेशाब नहीं करना चाहिए अगर ऐसा है तो कमेंट में जरूर बताए गौर तलब है कि जिस समुद्र तट के पा वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड किया गया था जिसमें एक आदमी ऑस्ट्रिलिया के सुदूर उत्तर में टीवी इस लैंड बीच पर अपने हाथ में एक ड्रिंक की बोतल लिए समुद्र के किनारे पेशाब कर रहा है ये वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी और आप को वीडियो में तक के लिए नमस्कार